राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कौन से ऐसे कारण होते हैं जिससे परेशानियां हमारे घर में प्रवेश कर जाती हैं। इसमें से पहला कारण है कि हम जब कहीं बाहर जाते हैं तो सड़कों पे हम कुछ लांघ जाते हैं, फिर हम जब वही पैर लेके अपने घर आते हैं तो परेशानियां और दुर्भाग्य भी हमारे साथ ही घर आ जाता है। इसलिए हमें सड़क पे चलते हुए बहुत ही ध्यान से चलना चाहिए और इन चीज़ों को कभी भी नहीं लांघना चाहिए। पहली जो चीज़ है वो है बालों का गुच्छा। कई बार सड़क पे बालों के गुच्छे पड़े होते हैं और हम अपने ही ध्यान में चल रहे होते हैं और हम उनके ऊपर से लांघ जाते हैं। हमारे शास्त्रों में बालों को बहुत ही, टूटे हुए बालों को बहुत ही अपवित्र माना गया है और इन बालों से लोगों ने कई टोटके भी किए होते हैं। और जब हम इनको लांघते हैं तो फिर जिसने भी अपनी परेशानी इन बालों को फेंक के दूर की होती है वो परेशानी हमारे साथ हमारे घर आ जाती है। ये चीज़ें हमारी प्रॉस्पेरिटी पैरिटी पे भी असर करती हैं और हमारी हेल्थ पे भी असर करती हैं। इसलिए हमेशा हमें सड़क पे बहुत ही ध्यान से चलना चाहिए और कभी भी बालों के गुच्छों को और ना ही कटे हुए बालों को लांघना चाहिए। दूसरी जो चीज़ है वो है गंदा पानी। कई बार हम देखते हैं कि सड़कों पे सीवरेज का पानी बह रहा होता है या घरों से पानी बाहर आ रहा होता है या कोई कपड़े धो रहा होता है तो वो पानी भी सड़क पे आ रहा होता है। और जो कपड़ों का पानी होता है वो बहुत ही गंदा गिना गया है और हम उसे लांघ के उन्हीं पैरों से अपने घर में प्रवेश कर जाते हैं, जिससे कि जो सारी नेगेटिविटी है वो भी हमारे साथ हमारे घर में प्रवेश कर जाती है। ये जो चीज़ें होती हैं फिर हमारे घर में गृह क्लेश करवाती हैं और घर में लड़ाई झगड़े होते हैं। इसलिए कभी भी जो सड़कों पे पानी बह रहा होता है उन्हें लांघना नहीं चाहिए। अगर बाय चांस वो पानी बहुत ज़्यादा है तो हम कहीं इधर उधर से होकर भी नहीं जा सकते, तो फिर घर आकर वो जूते घर के बाहर ही उतार देने चाहिए और फिर उन जूतों को नीचे से साफ करके फिर अपने घर के अंदर शू रैक में रखना चाहिए। उन्हीं जूतों के साथ अपने घर में प्रवेश नहीं करना चाहिए, नहीं तो बीमारियां और लड़ाई झगड़े भी हमारे घर में प्रवेश कर जाएंगे। तीसरी जो चीज़ है वो है कि जली हुई लकड़ी।
और राख। कई बार हम देखते हैं कि सड़कों पे राख पड़ी होती है या जली हुई लकड़ी पड़ी होती है और हम उसे लांघ कर अपने घर में प्रवेश कर जाते हैं। ये बहुत ही नेगेटिव होता है और जली हुई लकड़ी बहुत ही अशुद्ध समझी जाती है और ये हमारे फिर बिजनेस, नौकरी, हर क्षेत्र में ये जो नेगेटिविटी है वो असर करती है और हमारे जितना भी फ्यूचर के जो काम हैं वो फिर नहीं बन पाते। इसलिए कभी भी राख और जली हुई लकड़ी को लांघ कर नहीं जाना चाहिए और इन बातों को ध्यान रख के ही हमें सड़क पे चलना चाहिए। अगली जो चीज़ है वो है चावल। कई बार सड़कों पे चावल भी पड़े होते हैं। ये कई बार लाल रंग के या पीले रंग के भी होते हैं। इन्हें भी लांघ कर कभी भी हमें आगे नहीं जाना चाहिए। इन्हें लांघने से जो महिलाएँ हैं, उनको जो उनकी प्रेगनेंसी है, उसमें बाधा आ सकती है, क्योंकि ये इसी बात को सोचकर फेंके जाते हैं कि जो भी किसी को इस तरह का कोई बाधा होती है प्रेगनेंसी वगैरह की तो वो लोग फिर अपने से चावल बार कर वो सड़कों पे फेंक देते हैं और जो भी महिला या लड़की उसे लांघती है तो उसे भी अपने फ्यूचर में उसी रुकावटों का सामना करना पड़ता है। इसलिए कभी भी अगर आपको लगता है कि कोई चावल वगैरह पड़े हैं तो उनके साइड से होकर ही निकलना चाहिए। और अगली जो चीज़ है वो है फूल। कई बार लोग पूजा के फूल सड़क पे फेंक देते हैं, जिससे कि बहुत ही नेगेटिविटी फिर हमारे घर में आ सकती है, क्योंकि ये फूल कई तरह के होते हैं और आजकल लोग कई तरह की पूजा भी करते हैं। तो इसलिए तांत्रिक पूजा वाले फूल लांघ कर जब हम अपने घर आते हैं तो हमारे घर में नेगेटिविटी भी हमारे साथ ही प्रवेश कर जाती है और फिर हमारे जो बनते हुए कार्य हैं वो बिगड़ जाते हैं और हम हमें अपने जीवन में मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। और कई बार तो इसी कारण हमें दरिद्रता का सामना भी करना पड़ता है, गरीबी भी हमारे घर में प्रवेश कर जाती है।
और अगली जो चीज़ है जो कि हमें कभी भी नहीं लांघना चाहिए, वो है नींबू मिर्ची। कई लोग अपने घर में या दुकानों में नींबू मिर्ची बाहर लटकाते हैं और फिर एक सप्ताह के बाद उसे उतार कर बाहर सड़क पर फेंक देते हैं। फिर जितनी भी नैगेटिविटी होती है, जो आदमी इसे लांघता है, वो उसके साथ ही उसके साथ घर आ जाती है। तो इसलिए लोगों को भी चाहिए कि वो इसे इस तरह से सड़क पर ना फेंकें, उसे किसी पैकेट में डालकर रख लें और फिर कहीं दूर जाकर उसे गिरा दें। लेकिन लोग उसे सड़कों पर ही फेंक देते हैं। इसलिए कभी भी जो सड़कों पर नींबू मिर्ची पड़ी होती है, उसे लांघना नहीं चाहिए, नहीं तो हमें फिर गरीबी का सामना करना पड़ सकता है। दरिद्रता हमारे घर में प्रवेश कर जाती है। इस तरह से ये कुछ चीज़ें हैं जिन्हें हमें लांघ कर आगे कभी भी नहीं जाना चाहिए और ध्यान से हमें सड़क पर चलना चाहिए। जय माता दी।